हाँ जी, तो हम टेस्ट की बात कर रहे हैं कि कुछ बच्चों का ना एसओएल से जो मैसेज आया हुआ है उस टेस्ट की बात कर रहे हैं कि आपका जो assignment है वो assignment कैसे सॉल्व करना है। तो हर एक सब्जेक्ट का, जिस सब्जेक्ट का assignment है ना, आपको सबसे पहले ये होगा online exam. Online exam का मतलब इसके लिए आपको ना तो कोई फाइल तैयार करनी है, ना ही कोई रजिस्टर मेंटेन करना है और कुछ भी मेंटेन नहीं करना, बस आपको सब्जेक्ट का नॉलेज होना चाहिए। और ये जो होने वाला है कि आपका जो स्टूडेंट पैनल है, जो कि आप यहाँ से चले जाते हो स्टूडेंट के लॉगिन करते हो एसओएल के वेबसाइट पे, तो यहीं पे एक और बटन एड ऑन हो जाएगा जहाँ पे टेस्ट देने का ऑप्शन आएगा। टेस्ट देने में क्या होगा, वहाँ पे MCQ type multiple choice question given होंगे और जिस सब्जेक्ट का जिस टाइम पे होगा उतने करने हैं। हर सब्जेक्ट के कितने मार्क्स होंगे वो भी वहाँ गिवन होंगे, नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली, तो सारी चीजें गिवन है। तो वो एमसीक्यू आपको क्वेश्चन करना है, जैसे कभी भी आपने ऑनलाइन गूगल फॉर्म पे जैसे दिया हुआ है कि स्कूल के टाइम पे तो पता ही गूगल फॉर्म पे कैसे देते थे, तो वहाँ पे ऑप्शंस गिवन होगा और उस ऑप्शन को क्लिक करोगे, लेकिन एक पर्टिकुलर आपको टाइम गिवन होगा सर, और इसी टाइम के ड्यूरेशन में आपको टेक्स्ट को, टेस्ट को सबमिट करना है। और एक चीज का ध्यान रखना, कई बार क्योंकि उस टाइम पे जो टेस्ट दे रहे होंगे, ऐसा नहीं है कि एक स्टूडेंट दे रहा होगा, उस टाइम पे सारे स्टूडेंट दे रहे होंगे, पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट दे रहे होंगे एसओएल के, तो सर्वर पे बहुत ज्यादा लोड आता है। तो कुछ बातों का ध्यान रखना, शायद आप सबमिट करने जा रहे हो बार बार वो टाइम से आगे निकल जाए और आपका टेस्ट सबमिट ना हो पाए, ऐसा पॉसिबल है क्योंकि ऑनलाइन पेपर में भी कई बार ऐसा हुआ। तो आप जैसे जैसे टेस्ट देते जाओगे और टाइमिंग को स्क्रीनशॉट मार के रख लेना आप टाइमिंग को, क्यों? क्योंकि आप जब आपका बाय चांस अगर टेस्ट सबमिट नहीं होता है तो ऐसे सिचुएशन में आप वही screenshot as a valid proof के तरीके से दिखाओगे कि सर हम कर रहे थे लेकिन आपकी तरफ से सर्वर में डाउन डाउन होने की वजह से हमारा टेस्ट सबमिट नहीं हो पाया। इंटरनल में अगर आप फेल होते हो तो फेल ही मानेंगे वो, इंटरनल में भी पास होना, इंटरनल मतलब जो assignment है वो इंटरनल ही है, तो उसमें भी पास होना मैंडेटरी है और फाइनल में भी। कुछ बच्चे बोलते हैं अरे यार मेरे को तो पता ही नहीं चला, एमसीक्यू टेस्ट भी था मैंने दिया ही नहीं, तो वो फाइनल पेपर दे के भी आएगा तब भी वो फेल ही माना जाएगा बच्चा, इस बात का ध्यान रखना है। तो इस टेस्ट को एक तरीके से तो आपको सीरियसली लेना है। बीस तारीख को बोला हुआ है, पोर्टल पे नोटिफिकेशन भी चेक करते रहिए और काफी सारे जगह पे आपको इंफॉर्मेशन मिल जाता है एसओएल की कि क्या क्या इंफॉर्मेशन दी जा रही है। तो सिंपल सी बात है, क्या क्या ध्यान रखना है आपको। नॉर्मली आपको ध्यान रखना है कि जो टेस्ट दोगे सबमिट करते टाइम पे स्क्रीनशॉट, और जब सक्सेसफुल सबमिट भी हो जाए तब भी स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना। इसके बाद एक मेल के ऊपर कंफर्मेशन आता है इनका, जो मेल आईडी आप देते हो ना उस मेल के ऊपर कंफर्मेशन आता है। जिस बच्चे ने, कई बच्चों ने तो साइबर कैफे से भरवाया हुआ है और उन्होंने क्या करा, मेल आईडी हमारा तो है नहीं आप डाल दो, तो वो मेल बहुत जरूरी है या तो आप du जाके अपना मेल आईडी चेंज करवा लें, जो भी प्रोसीजर है उनका, तो वो मेल आईडी और फोन नंबर आपके पास होना बहुत जरूरी है। अगर वो मेल आईडी और फोन नंबर नहीं हुआ तो मे बी पॉसिबल है कि आपका वो पेपर सबमिट होने में दिक्कत दे, क्योंकि जो कंफर्मेशन आएगा वो ईमेल आईडी पे ही आएगा। तो इनका sol वालों का इनका एक अपना सॉफ्टवेयर होता है, कई बार ये गूगल टीम पे लेते हैं या इंटीग्रेट कर देते हैं ये। तो आपने कुछ चीजें देखो, पेपर तो दे दोगे लेकिन उस पेपर में समस्या एक तो आपका उस टाइम पे साइट नहीं खुले, सर्वर डाउन हो जाए, और शायद सबमिट करते टाइम पे आपका साइट नहीं खुले, सर्वर डाउन हो जाए। तीसरा, आपका सबमिट हो गया लेकिन रिजल्ट में फेल आ गया, ऐसा भी होता है। आपने सब कुछ एक्यूरेट सबमिट कर दिया और रिजल्ट में देखा तो आपको एब्सेंट शो कर रखा है। तो ऐसे सिचुएशन में आप बोलोगे सर हमने तो दिया था, वो बोलेंगे नहीं आपने नहीं दिया था, तो आपके पास वैलिड प्रूफ होना चाहिए। तो जब से लॉगिन करोगे, यानी स्टेप बाय स्टेप काफी चीजों की स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, और मेल पे कंफर्मेशन आ जाता है तो उसकी भी स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ताकि इन केस वन परसेंट भी आपके साथ कोई ऊपर नीचे होता है तो आप du में एज अ वैलिड प्रूफ दिखा सकते हो कि हमने तो एग्जाम दिया था। तो इस बात का बहुत ध्यान रखना, क्योंकि आप लापरवाही थोड़ी भी करोगे ना, और मान लो आप पेपर नहीं दोगे, आप तो बोल दोगे कि सर वो तो मैं भूल गया, टाइम का पता ही नहीं चला, मेरा रोल नंबर ही नहीं खुला, इंटरनेट ही नहीं चला, फोन ही पता नहीं था, तो वो कुछ नहीं, सिंपल बोलेंगे ठीक है जो पेपर का नहीं दे रहे हो वो पेपर अगले बार कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। यानी मान लो जैसे अकाउंट्स में नहीं दिया तो अकाउंट्स का पेपर अगली बार देना पड़ेगा आपको semester 3 के साथ, तो आपका पेपर बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं कि आप पास हो जाओगे उसमें। तो क्लियरली इंटरनल में अलग पास होना है और एक्सटर्नल में अलग पास होना है। जो इंटरनल है वो assignment को बोला जाता है, और एक्सटर्नल जो आप एग्जाम में बैठ के पेपर को लिख के आओगे उसको क्या बोला जाएगा, एक्सटर्नल बोला जाएगा। ये पेपर ऑनलाइन हो रहा है तो कोई बच्चा ये ना समझ ले कि एक्सटर्नल भी ऑनलाइन ही हो जाएगा, वो पेपर आपका ऑफलाइन ही होना है। वो तो टाइम ड्यूरेशन कम की वजह से, बाकी अगले साल से तो बच्चों को प्रॉपर फाइल फॉर्मेट में डिपॉजिट करना पड़ेगा ये सारी चीजें। तो आप सभी को एक चीज रिलैक्सेशन मिल गई कि एमसीक्यू में आपको इंटरनल मार्क्स दे देंगे। जितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे रेंडमली होगा, फटाफट से रिजल्ट भी आ जाता है उसका, लेकिन आपको स्क्रीन पे कोई रिजल्ट नहीं दिखेगा कि आपके इतने सही है और इतने गलत है। फिर भी आप एक बार, मैं कहूँगा जिस बच्चे को 20 के 20 क्वेश्चन आते हैं, मुझे पता है आप कहाँ से करने वाले हो, तो जिसके 20 के 20 क्वेश्चन ठीक करें तो वो लिख के रख लें और स्क्रीनशॉट हर क्वेश्चन का ले ले, ताकि आपको दे दे 4 नंबर। तो आप बोल तो सकते हो सर इस क्वेश्चन का जवाब हमने ये देखा था, ये देखो स्क्रीनशॉट, तो वहाँ पे आपके नंबर बढ़ जाएँगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो एक ये चीज है, हमारा जो टेस्ट आने वाला है 20 तारीख को है और उसके हिसाब से आपको करना है, ठीक है। तो बस एक छोटी सी जानकारी जो आपको हेल्पफुल होगी।